हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में मैं आपको unseen passage जो होता है, आता है जो पैसेज, उसको बताऊंगा। और ये गारंटी लेता हूं कि आज का अगर आप वीडियो देखते हैं तो 15 नंबर बिल्कुल पक्का हो जाएगा। दो पैसेज लाया हूं, कितना पैसेज? दो पैसेज लाया हूं, एक तो सबसे ज्यादा कठिन और एक बीच वाला। यानी कि अगर कोई भी पैसेज आ गया आप करके आओगे, वो भी trick के साथ। आपको अगर हिंद उसका मतलब नहीं पता रहता, इंग्लिश का मतलब नहीं जानते तो ये वीडियो आप देखो। अगर जानते हो तो बहुत अच्छी बात है, तब तो आप निकाल ही लो जाओगे, चाहे तो रहेगा। लेकिन अगर नहीं जानते तो कैसे निकालेंगे? तो एक ये रहा unseen passage और एक unseen passage आपके जस्ट नीचे रहा, देख सकते हैं क्या है, read the following passage carefully and answer the question the follow. यानी पैसेज को पढ़ना है और फिर फॉलो करना है। अगर आपको मैं बता दूं कि unseen passage बिना पढ़े अगर आप लिख के ले जाओ तो, तो बोलोगे क्या मजाक कर रहे हो। मजाक नहीं, बात सही है। आपको बिना पढ़े, बिना पढ़े आपका 15 नंबर आना चाहिए। कैसे? unseen passage दो बताने वाला हूं, trick के साथ बताने वाला हूं, टाइम जरूर लगेगा लेकिन हाँ समझा के मानूंगा। और ये भी बता दे रहा हूं, रटना नहीं और अर्थ भी जानना भी जरूरी नहीं है, आपको सिर्फ ये देखना है बस। Trick के साथ बताऊंगा, बिना पढ़े आपको पैसेज बताऊंगा। वेरी वेरी मोस्ट important रहेगा, 15 नंबर आएगा, यही आएगा, जी हाँ यही से आएगा, यही आएगा, चाहे जो बोल दो, क्योंकि जब आसान है तो आसान है। और इसको पढ़ लो। देखो पहले क्या पढ़ेंगे इसको, मैंने बोला बिना पढ़े बताना है भाई, तो चैलेंजिंग पॉइंट हो गया फिर तो मेरे लिए। जी नहीं, मेरे लिए नहीं हुआ। अब आपको हुआ या नहीं हुआ ये मुझे नहीं पता, लेकिन मैं बिना पढ़े बता रहा हूं आपको। चलो तो सबसे पहले बिना पढ़े क्वेश्चन को देखते हैं। तो क्वेश्चन मैं इधर लिख के रखा हूं, क्वेश्चन यहां पर लिख के रखा हूं, जैसे बताऊंगा पूरा वैसे छापना है आपको। सबसे पहले हम देखेंगे कि क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले क्या देखेंगे, क्वेश्चन में क्या लिखा है, how the whole history of mankind is dotted. Whole history of mankind, आप देखो इसमें यूनिक क्या है, how the लगभग मिल ही जाता है, लेकिन होल हिस्ट्री खोजेंगे। होल हिस्ट्री अगर कहीं मिल गया, पढ़ेंगे नहीं, सिर्फ होल हिस्ट्री खोजेंगे, इसमें होल हिस्ट्री खोजते हैं। चलो जुट गए लाल पेन लेकर, देखो लाल पेन लेकर द होल हिस्ट्री, अरे ये तो शुरुआत में मिल गया। और जब भी पढ़ो unseen passage, जो पैसेज दिया है उसको स्टार्टिंग से ही पढ़ना। हो सकता है नीचे हो, हो सकता है एकदम ऊपर हो, हो सकता है बीच में हो, तो आपको कुछ भी नहीं पता है, तो इसलिए जब भी पढ़ो ऊपर से पढ़ो। क्या है, the whole history of mankind is dotted with the deeds for injustice. क्या है इनजस्टिस, एक मिनट, हाँ ठीक है, and cruelty the event of famines. तो हमें पढ़ना नहीं है, तो यहां से देखना है स्टार्टिंग से एकदम कहां पे जाके रुकना है, एक जहां पर डॉट होगा, जहां पर बिंदी होगी, तो यहां से लिखेंगे, यहां से कहां पर रुकेंगे, पूरा लिखते जाएंगे लिखते जाएंगे। फिर एक तो यहां पर है, तो यहां पर नहीं, यहां पर आके हम क्या जाएंगे, रुक जाएंगे। यहां पे आके क्या हो जाएंगे, रुक जाएंगे। सेम लिख देंगे, the whole history of mankind is dotted with the deeds of injustice and cruelty, the event of famines and plagues and furies of wars. जैसे लिखा है सेम टू सेम पूरा लिख देंगे, यही आपका आंसर होगा।
एक भी नंबर नहीं कट होगा। अब बोलोगे भैया यहीं पे रुक जाऊँगे, नहीं, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा थोड़ा एक स्टेप और आगे बढ़ जाओ। अगर मुझे, अ, ये डॉट हमें नहीं दिखता जल्दी तो यहीं पे आके हम रोक देते हैं, ठीक है। ये trick है आपके लिए और ये फॉलो होगा। अभी जो अगला पैसेज रहेगा ना वो बहुत कठिन है, उसको देखना। मैं इसको, इसका आंसर दिखा देता हूं पहले तो। सेम टू सेम, एक भी चेंजिंग नहीं किया हूं। How the whole history of mankind is dotted, same to same छापा हूं इसको, किया क्या हूं, छापा हूं इसको, और आप भी छाप के आइएगा, छापना जाके छापो इसको, देख लो। The whole history of mankind dotted with the deeds of injustice and cruelty, the event of famines and plagues, plagues and the furies of wars. Same लिख दो, मिल गया 3 नंबर। चलो आगे, अगर 3 नंबर मिल गया भाई ना, कम नहीं होता 3 नंबर। चलो आगे देखते हैं। What did Mahatma Gandhi advocate for. पहला 3 नंबर आपका कंफर्म है, कोई नंबर नहीं काटेगा भाई, कोई भी नंबर नहीं काटेगा आपका, 3 नंबर कंफर्म है। आगे what did Mahatma Gandhi advocate. Mahatma Gandhi हो सकता है आपको 1-2 बार मिल जाए, 3 बार मिल जाए, हो सकता है एक ही बार मिले। अगर नहीं मिल रहा है तो एडवोकेट तो मिलेगा ही एडवोकेट। तब हम अब इस unseen passage में पढ़ेंगे नहीं, सिर्फ एडवोकेट खोजेंगे। चलो खोजते हैं एडवोकेट। आपको भी खोजना है मेरे साथ, हो सकता है आप जल्दी पा जाएं। सिर्फ एडवोकेट मुझे पढ़ना है या महात्मा गांधी, मुझे याद करना है एडवोकेट या महात्मा गांधी। खोजते हुए चलेंगे, खोजते हुए चलेंगे, मुझे कहीं ना कहीं तो मिलेगा ही मिलेगा। देखो यहां पर मिल गया advocate, Mahatma Gandhi also advocate. देखो यहां से बिंदी के बाद से ही लिखना स्टार्ट करेंगे, तो यहां से लिखना स्टार्ट कर देंगे। Mahatma Gandhi also advocate the need of trust and affection. ये कामा नहीं है, सॉरी ये डॉट का बिंदु नहीं, ये कामा है, तो कामा पे नहीं रुकेंगे, कहां रुकेंगे, जहां डॉट रहेगा, जहां बिंदी क्या है, ट्रूथ एंड नॉन वायलेंस, यहां पर डॉट है, यहीं पे रुक जाएंगे। यही आपका आंसर होगा, कोई गलत नहीं काटेगा बाबू भैया, कोई नहीं गलत काटने वाला। मैंने बोला था क्वेश्चन फिर से देखेंगे कि महात्मा गांधी एडवोकेट, यही तो खोजना था ना यार। What did Mahatma Gandhi advocate, तो मैंने यहां पर खोज लिया Mahatma Gandhi also advocate the need of trust and affection, truth and non violence. ये चीज आप लिख दो, छाप दो, कोई गलत नहीं काटेगा। आपको मैं आंसर भी दिखा दे रहा हूँ, यही चीज मैं छापा हूँ, इसलिए आपको मैं, अ, जिससे कि क्लियर हो जाओ भाई। देखो Mahatma Gandhi also advocate the need of trust and affection, truth and non violence. एक भी चीज इधर से उधर नहीं करूंगा, सारा छापा हूं। अब पढ़ेंगे क्या आगे, नहीं पढ़ेंगे। अब हम यहां से भी मुझे 3 नंबर मिल गया कंफर्म। आगे देखें what is the lesson, lesson क्या है ऑफ हिस्ट्री ऑफ मैनकाइंड। अब सबसे यू-, यूनिक मुझे क्या लग रहा है, मैनकाइंड लग रहा है, तो हम यही खोजेंगे कहां पर है, कहीं तो मिलेगा मुझे जरूर से। अगर नहीं मिल रहा है तो, आ, मैं खोजूंगा the lesson of history, the lesson of, of history. चलो यही खोज लेता हूं, the lesson of history.
चलो जी, याद करते रहो द लेसन, द लेसन, ऐसे पहला दो ही अक्षर याद कर लो, नहीं तो भूल जाओगे आप। The lesson, the lesson, the lesson कहीं मिला? मिलेगा तो जरूर ही। द लेसन हो सकता है मैं आगे निकल गया क्या यार, यहां पर मिल गया, देखो यहां पर द लेसन ऑफ हिस्ट्री मिल गया ना, बस यहीं से लिखना स्टार्ट कर दो। The lesson of history is the truth and love always win and tyrants and murderers are always defected. क्या है? डिफेक्टेड। पूरा यहां तक छाप दो, पूरा यहां तक छाप दो, कोई गलत नहीं काटेगा। पूरे यूट्यूब पर बता रहा हूं, ऐसा नहीं बताया जाएगा भाई। दो दो पैसेज को एक ही तरह बताना हो तो ऐसा नहीं बताएगा, एक पैसेज बता देते हैं बस कंफर्म, लेकिन मैं दो दो पैसेज को एकदम लॉजिक के साथ बता रहा हूं। क्या लिखेंगे, यही तो खोजना था भाई, देखो द लेसन ऑफ हिस्ट्री, यही तो खोजना था, तो मिल गया मुझे द लेसन ऑफ हिस्ट्री इज। अभी जो दूसरा रहेगा उसमें टप क्या क्या मिलेगा अभी देखना। Is that truth and love always win and tyrant, यहां तक लिख दो। देखो मैं लिखा हूं आपको एकदम रियली आपके सामने दिखा रहा हूं, ये देखो क्या लिखा हूं, the lesson of history is that truth and love always win and tyrants and murderers are always always defected. तीन नंबर यहां से भी कंफर्म, कोई गलत नहीं काटेगा यार, क्यों गलत काटेगा जब एकदम सही किए हो, मैं बताया हूं तब कैसे गलत काट देगा कोई यार। ठीक है, आगे देखो, give a suitable title to the passage. इसमें जो गिव माने दिया है द सुटेबल टाइटल, कौन सा टाइटल दिया गया इस पैसेज में। अब, अ, टाइटल हम कैसे खोजते हैं, ये मेन इंपॉर्टेंट हो जाता है और ये थोड़ा सा यूनिक लगेगा आपको। पहले तो आपका तीन त्रिक का नौ, नौ नंबर कंफर्म हो गया ना, ये भी होगा कंफर्म। देखो सुटेबल, इसमें किस चीज के बारे में, अब हमें पूरा अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। और देखो महात्मा गांधी जो है अक्सर क्या है, वो ह्यूमन डिग्निटी की बातें करते हैं, और इसमें खोजेंगे ह्यूमन, ह्यूमन कई बार लिखा है, जो यूनिक हो आपको लगता है, अब जो कई बार लिखा गया है वही चीज आपको लिखना है। तो क्या लिखेंगे, इसका आंसर मैं बता दे रहा हूं डायरेक्ट। सुटेबल, जो सबसे ज्यादा यूनिक हो, जो अलग हो, बार बार पूछा लिखा गया हो, लिखेंगे क्या, पीस ऑफ ह्यूमन डिग्निटी, बस छाप दो ऐसे। ये आपका तीन नंबर कंफर्म करा दिया। ठीक है, आगे देखो पैसेज मीन। अब देखो क्लियरिटी मतलब जो होता है साफ सुथरा। अब इसमें भी अगर खोजेंगे तो आपको मिलेगा क्या, डिस्टिनिस्टली, डिसेंटली क्या बोलते हैं इसको, डिसेंटली कहाँ गया भाई, इसी में खोजो, डिफेक्टेड यहां पर मिल गया, यहां पर देखो डिस्टिनसिटली मिल गया, यहीं पे है, देख लो। तो यहीं से इसका मतलब निकालेंगे और थोड़ा टाइम जरूर लगेगा, पढ़ के निकालना पड़ेगा। Existing in large number, existing in large number का इसमें क्या मतलब दिया गया है, नुमेरस, ऐसे एक्सट्रीमली ग्रेट और स्ट्रांग क्या होगा? ओवरहोलिंग, कहीं और से नहीं, इसी में है, लिख लेना देख के। तो 15 नंबर पूरा कंफर्म। आप बोलोगे भैया टप वाला बता दो, चलो टप की तरफ बढ़ जाते हैं, फटाक से बढ़ेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। और एक चीज मैं बताना चाहूंगा कि चाहे टफ हो चाहे सरल हो, सभी इसी तरह से लगेगा। तो चलो ये रहा, पढ़ो। Read the following passage carefully and answer the question that follow. इसको फॉलो करको, करके आपको आंसर देना है। कैसे दोगे आंसर, देखते हैं, देखो ध्यान से। इसको पढ़ेंगे क्या? नहीं, सबसे पहले पैसेज हमें देखना भी नहीं है, हमें पढ़ना है क्वेश्चन का है। Why was the old man sad, मतलब क्यों वह बूढ़ा आदमी जो है दुखी है। तो मुझे अर्थ तो नहीं पता, लेकिन मतलब ये मान के चल रहा हूं आपको, ये चीज मैं आपके ऊपर थोप रहा हूं कि, अ, आपको ये चीजें नहीं पता है, है ना। चलो वैसे मैं आपको बताता चलूंगा, कुछ ना कुछ नया नया बताता रहूंगा, टेंशन मत लो, है ना। देखो एन ओल्ड मैन, अब मुझे ख्याल खोजना है ओल्ड मैन साइड, तो मुझे ओल्ड मैन कहाँ मिल गया, यहीं पे मिल गया, तो यही मेरा आंसर हो जाएगा। कहाँ तक, कहाँ रुकेंगे, जहां पर डो, अ, कामा हो, सॉरी जहां पर डॉट हो, यहां पर है, है ना, तो यहां से लिखना स्टार्ट करेंगे, कोई चेंजिंग नहीं। An old man being distressed by ceaseless quarrelling going on among his sons, same to same जैसे लिखा है वैसे के वैसे पूरा का पूरा छाप देंगे, लिख देंगे, कोई गलत नहीं काटेगा। देखो मैं लिखा हूं, क्या लिखा हूं, an old man being distressed by ceaseless quarrelling going on among his sons, लिखा हूं कि नहीं लिखा हूं आप बताइए, लिखा हूं ना। कोई ट्रिक लागू हो रहा है जो इसमें बताई थी ये लागू हो रहा है, एकदम लागू हो रहा है, एकदम पूरा छापना हो। देखो अब आ गया unique, what lesson did the teach his son, sorry दिख रहा है ना। अब हम खोजेंगे टीच, तो टीच खोजेंगे तो टीच पढ़ते चले आओ, सिर्फ देखना है टीच खोजना है, पढ़ना नहीं है पूरा, ठीक है। जो बोला हूं उसी पे एकदम फॉलो कर रहा हूं मैं। टीच इसमें खोजना है, लिखा कहां पर है टीच, मैंने पूरा खोज डाला, नहीं मिला, तो मैं बोला था ये सबसे कठिन है। टीच नहीं मिला ना, इसका सेकंड फॉर्म मिलेगा, थर्ड फॉर्म मिलेगा, चलो खोजते हैं। टीच का सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म, कोई फॉर्म मिल गया तो वहीं पे रुक जाएंगे। आराम से खोजना, कोई जल्दबाजी नहीं है, काफी टाइम इसका मिलता है और उम्मीद है आप खोज ले जाएंगे मेरे साथ मिलके। टीच का थर्ड या सेकंड फॉर्म यहाँ, यहाँ मिल गया, देखो टॉट, देखो टॉट टीच का फॉर्म है, है ना, तो यहीं से लिखना स्टार्ट कर देंगे बस। He taught them that united they would be strong, but disunited they would always he weak. Same to same लिख देंगे। अगर नहीं मिल रहा है तो सेकंड फॉर्म में जाते हैं, थर्ड फॉर्म में कुछ तो मिल रहा है उसके अकॉर्डिंग वही लिख देंगे। देखो He taught them that united they would be strong, but disunited they would always he weak. Clear? खत्म, काम खत्म। जी हाँ, आगे देखते हैं। तो तीन यहाँ, तीन यहाँ, तीन तीन नंबर खत्म। Give explain the underline portion. Underline, वैसे मुझे तो अर्थ तो पता रहेगा, लेकिन आपको तो नहीं पता है ना वहां पर। जैसे डिस्ट्रेस मतलब क्या होता है, परेशान होना, परेशान हूं, है ना। और केसलेस मतलब आप बोल सकते हैं लगातार। और क्वेरलिंग मतलब क्या होता है, लड़ाई झगड़ा। तो जो दिया है इसी को आप आगे पीछे, जैसे डिस्ट्रेस्ड है तो इसको हम लिख देंगे डिस्ट्रेस, क्या लिख देंगे, डिस्टर्ब। डिस्ट्रेस मतलब जो होता है परेशान। अब उसी को हम क्या बोल सकते हैं अपनी भाषा में, डिस्टर्ब हूं, परेशान हूं, ऐसे बोल सकते हैं, डिस्टर्ब। भाई केसलेस को हम क्या बोल सकते हैं, केसलेस को हम कांस्टेंट बोल सकते हैं। क्वारलिंग को हम क्या बोल सकते हैं, क्वेंडिंग बोल सकते हैं। देखो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। आगे देखो, फिर कह रहा है गिव द सुटेबल, ये जरूर पूछता है कि इसमें क्या दिया है। इसमें बताया गया है, आप देखोगे अगर समझ में यही आएगा कि यूनिटी के बारे में, जो आपको समझ में आता है ना वही चीज लिखना सही होगा, कोई दिक्कत नहीं। इसमें है यूनिटी इज स्ट्रेंथ, जो यूनिटी है, जो एकता है वो क्या है, स्ट्रेंथ, मजबूती है, एकता ही मजबूती है। आगे क्या है, केसलेस, देखो फिर पूछा है आगे देखो इसमें कांस्टेंट एंड अनएंडिंग, अपसेट और वरीड, लार्ज एंड हैवी, यानी केसलेस, डिस्ट्रेस्ड, हेफ्टी, इसी में खोज के ये लिखा गया है। सो आई होप आप लोग को समझ में जरूर आया होगा। पंद्रह मिनट में आपका कंप्लीट कराया हूँ, उम्मीद है समझ आ गया। अगर समझ आया तो लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बताना, बताना जरूर। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को अंदर देखने के लिए।